त्योहारों के लिए आज हम बनाएंगे चार ऐसी अलग अलग एकदम नई नई हलवाई की तरह बहुत ही शानदार एकदम परफेक्ट रेसिपी, वो भी घर पर उपलब्ध चीज़ों से। तो चलिए पूरी वीडियो लास्ट तक देखिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी।
Hello everyone, welcome back to my channel creative class Sarika और मैं हूं sarika. तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी की।
तो इन चारों Recipes में सबसे पहली रेसिपी हमारी सूजी Mava gujhiya की, जो बहुत ही इंस्टेंट हम आज बना के बताएंगे आपको। इसके लिए दो कप मैदा लिया है और आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, छान कर एकदम पतले वाले आटे का यूज़ कीजिएगा। साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, बहुत ही थोड़ा, लगभग एक से दो चुटकी जितना। नमक डालने से क्या होता है, थोड़ी सी जो मिठास होती है ना उसको बैलेंस करता है ये। और कभी-कभी क्या होता है, जब हम ज़्यादा मीठा खा लेते हैं ना तो मन भर सा जाता है, तो वो इस रेसिपी में नहीं होगा। एक चुटकी नमक ज़रूर डालिए। चलिए अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा देसी घी, ताकि बढ़िया मोयन हो जाए और आपकी गुजिया एकदम खस्ता करारी बने। घी डालने के बाद हम इनको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो मैंने देसी घी लिया है, आप यहाँ पर चाहें तो रिफाइंड तेल ले सकते हैं या फिर आप कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अच्छे तरीके से घी को मैंने मैदे के साथ मिक्स कर लिया है। आप देखिए जो बाइंडिंग है ना वो बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए, अगर हम हाथों से इनको बांधें तो बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, तभी आप समझिए कि गुथिया, गुजिया का आटा एकदम बढ़िया बना है। मोयन लगने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे और पानी बहुत ही थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, क्योंकि हमें एकदम हार्ड आटा तैयार करना है। आटा हार्ड इसलिए लगाना है क्योंकि जब हम इसको रेस्ट करने के लिए रखते हैं ना तो ये बहुत ही गीला सा हो जाता है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालें और एकदम सख्त आटा लगा के तैयार करें। आप यहाँ पर पानी के बजाय दूध से भी इस आटे को लगा सकते हैं, उससे भी बढ़िया टेस्ट आता है। तो चलिए देख सकते हैं आटे को मैंने बढ़िया से मसल मसल कर एकदम चिकना और एकदम सख्त आटा तैयार किया है। इसको ढक कर हम लगभग पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने रख देंगे।
तब तक चलिए हम स्टफिंग तैयार करेंगे। स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर चौथाई कप के आसपास। इसको डाल देंगे हम कढ़ाई के अंदर। आप नारियल को भी घिस कर ले सकते हैं, यानी सूखे नारियल को घिस कर ले सकते हैं, ताज़े नारियल भी यूज़ कर सकते हैं आप। तो इन्हें हम बिना तेल या घी डाले अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि नारियल में भी काफ़ी मात्रा में ऑयल होता है, तो इसमें तेल या घी डालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ये अच्छे से सुनहरा हो जाए हम इसको निकाल लेंगे। तो फ्लेम को बिल्कुल धीमे से मीडियम के बीच में ही रखिएगा ताकि ये जले नहीं और एक समान भून सके। अब हम इनको निकाल लेते हैं सारा। अब डालेंगे सेम कढ़ाई में देसी घी। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच देसी घी ले रही हूँ। देखिए दो टेबलस्पून नहीं लिया है, दो चम्मच लिया है। अगर आप टेबल स्पून से नापेंगे तो डेढ़ टेबल स्पून के आसपास आएगा। और घी अच्छे से मेल्ट होने के बाद थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। हमें इन सारे ड्राई फ्रूट्स को बस एक मिनट तक भुनना है। बस जैसे ही हल्का सा कलर आ जाए, यानी क्रंची से हो जाए, तब हम इनको निकाल लेंगे। तो ये देखिए थोड़े से ही भुन गए हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। ज़्यादा कलर चेंज होने तक का वेट नहीं करना है हमें।
और अब बचे हुए घी में हम डालेंगे सेमोलिना यानी कि रवा, या फिर सूजी भी ले सकते हैं मोटी वाली। मैंने यहाँ पर रवा ही लिया है, बहुत बारीक होते हैं, सूजी थोड़ी सी मोटी होती है, तो आप दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसको सूजी को डाल देंगे और अच्छे से मिलाएंगे। मैंने चौथाई कप सूजी ली है और घी में हमें इसके बढ़िया से मिलाना है, यानी अगर घी आपको कम लग रहा हो तो थोड़ा सा और डाल सकते हैं। इसे बढ़िया से मिक्स करिए ताकि जो घी है वो सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाए और इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे बढ़िया से गोल्डन होने तक भूनना है। जब तक अच्छा कलर नहीं आता और अच्छी सी खुशबू ना आने लगे तब तक हम इन्हें भुनेंगे। तो ध्यान रहे हाई फ्लेम पे मत भुनिएगा, नहीं तो ये एक समान नहीं भुनेंगे, कलर इनका कहीं डार्क कहीं हल्का हो जाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल सुनहरे हो गए हैं कि सूजी हमारी अच्छे से तैयार हो चुकी है। चलिए अब हम इनको निकाल लेंगे और सेम कढ़ाई में हम डालेंगे खोया या मावा, जो भी आप कहते हो। ये मैंने 1.5 कप यानी डेढ़ कप लिए हुए हैं। ये देखिए घर की बनी हुई है, एकदम सॉफ्ट सी, आप बाज़ार वाली भी ले सकते हैं या फिर अगर आप सिर्फ मावे से बना रहे हैं तो दो कप ले लीजिएगा, सूजी को स्किप कर दीजिएगा। मावे को डाल देंगे कढ़ाई के अंदर और इसे हम जब तक ये बढ़िया से मेल्ट नहीं होता तब तक हम इसे चलाएंगे। तो फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखिएगा, मीडियम या फिर हाई मत कीजिएगा और अच्छी तरीके से कच्चे से इस तरीके से मसलते हुए इसे मिला लेंगे। गुठलियाँ एकदम ख़त्म हो जानी चाहिए और एकदम स्मूथ सा टेक्सचर हो जाए। देखिए ये मावा हमारा तैयार है। तो अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देते हैं। थोड़ी सी खुशबू के लिए हम यहाँ पर इलायची पाउडर डालेंगे, चौथाई छोटी चम्मच के आसपास। कोर्सली ग्राइंड किया है मैंने उसको। अब डाल देंगे हमारा भुना हुआ सारा मिक्सचर जो हमने तैयार किया था। तो सबसे पहले डालेंगे इसमें भुनी हुई सूजी और कोकोनट का पाउडर। अब डाल देंगे इसमें किशमिश, लगभग 12 से 15। किशमिश को मैंने भून कर नहीं लेना है, हमेशा किशमिश को ऐसे ही डालना है। अगर किशमिश नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हैं। अब डालेंगे इसमें शुगर पाउडर। तो यहाँ पर मैंने लगभग एक चौथाई कप के आसपास शुगर पाउडर लिए हैं। आप अपने हिसाब से मीठा कम ज़्यादा कर सकते हैं। पाउडर की जगह पर आप चीनी भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें गरम गरम हैं। तो इस टाइम पे आप चीनी भी डालेंगे ना तो वो पिघल जाएगी, या फिर आप इसकी जगह पर बूरा भी ले सकते हैं। तो ऑप्शन आपके पास बहुत सारे हैं, बढ़िया से मिला लीजिए। सारे ड्राई फ्रूट्स को भूनने के बाद मैंने बारीक बारीक काट लिया है। देखिए एकदम बारीक सा काटा है। आप चाहें तो Mixer grinder में डालकर हल्का सा चर्न कर लें, जिससे कि ये बहुत अच्छे तरीके से पिस जाएंगे, लेकिन दरदरा ही करना है, बहुत बारीक मत कीजिएगा। चलिए सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं और ये मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार है। अभी ये बहुत गर्म है तो अभी हम इसे मिक्स करके और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ढक करके। और चलिए अब हम चेक करते हैं कि हमारे आटे का क्या हाल है। तो लगभग 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और देख सकते हैं हमारा डो जो है ना बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो इसको थोड़ा सा हम मसल लेंगे ताकि ये और भी ज़्यादा चिकना हो जाए। लेकिन ये देखिए बिल्कुल टाइट है। अगर आपको थोड़ा सा भी गीला लग रहा हो ना, थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कीजिए इसके ऊपर और अच्छे से गूंथ लीजिए। बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए मिक्सचर, इस चीज़ का ध्यान रहे। और देखिए बिल्कुल चिकना सा है। चलिए इसके छोटे-छोटे हम बॉल्स तोड़ लेंगे, बिल्कुल नींबू के साइज़ के।
और इन्हें अच्छी तरीके से रोल कर लेंगे। अब इनको बेलने के लिए हमें क्या करना है, चलिए सबसे पहले हम सारे इस तरीके से बेल कर तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम इनकी फटाफट से गुजिया तैयार करेंगे। तो बिल्कुल रोटी जितनी मोटी हमें करनी है, बहुत पतली भी नहीं बेलनी है और साइज़ का कोई इशू नहीं है, आप गोल चौड़ा जैसे आपको अच्छा लगे आप बेल सकते हैं। अगर आप इसको सांचे में बना रहे हैं तो आपको इसमें साइज़ का कोई इशू नहीं है, आप टेढ़े मेढ़े भी बनेंगे ना तो भी चलेंगे, क्योंकि जो साइड का हिस्सा होता है उसको काट के निकालना ही है। लेकिन मैं यहाँ पर इसके बिना भी आपको बता देती हूँ कि अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप कैसे बनाएंगे। बिना सांचे के अगर आप बनाते हैं तो आप ज़्यादा मात्रा में स्टफिंग भी भर सकते हैं और फटने के भी कोई चांसेस नहीं रहते। तो देखिए मैंने एक इस तरीके से रोटी ले ली है और इसमें हम स्टफिंग डाल देंगे लगभग डेढ़ टेबल स्पून के आसपास। यहाँ पर किनारों पे थोड़ा-थोड़ा पानी लगाएंगे ताकि जो गुजिया का ये आटा है अच्छे से चिपक सके और ये तेल में फटेंगे नहीं। बढ़िया से इनको सील कर ले पानी से, साटा वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें डिज़ाइंस लगाएंगे तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे किनारों को, जिससे कि थोड़े से देखने में ना काफ़ी अच्छे लगते हैं। और ऐसा बनाने में आपको ऐसा भी नहीं लगेगा कि आपने सांचे से नहीं बनाया है। मुझे तो ये पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं इस तरीके के डिज़ाइंस बनाना। तो चलिए सारे हम इस तरीके से बना लेंगे। कुछ हम इसमें से, अ, गुजिया मेकर से भी बना लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से भी ये काफ़ी अच्छे लगते हैं। आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं। सारे गुजिया हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। कुछ हमने हाथों से बनाए हैं, कुछ हमने गुजिया मेकर से बनाए हैं और लगभग ये हमारे तेरह से चौदह गुजिया बनकर तैयार हो जाते हैं। और चलिए अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने रख दिया है। तेल हमारा बिल्कुल मीडियम गरम होना चाहिए। मैंने एक छोटा सा पोर्शन डाल के देख लिया है, देखिए वो तेल में ऊपर आ गया था। तो अब हमें एक एक करके गुजिया डालनी है। देखिए डालते ही हल्के हल्के से बबल्स आने चाहिए, बहुत ही हल्का गर्म नहीं करना है, नहीं तो गुजिया में बहुत सारा तेल आ जाएगा, फिर वो अच्छे से क्रिस्पी नहीं बनेंगे। और बहुत ज़्यादा गर्म कर देंगे तो उसमें बड़े-बड़े बबल्स आ जाएंगे। इसलिए हमें बिल्कुल मीडियम गर्म तेल में इसे डालना है। जैसे ये हल्का सा बढ़िया से सुनहरा और क्रिस्प होने तक हमें तलना है। अगर आपको लग रहा है कि फ्लेम ज़्यादा हो रहा है या फिर तेल ज़्यादा गर्म हो गया है तो जल्दी से इसको कम कर दीजिए और टेम्परेचर को बिल्कुल मेंटेन रखिए। तो लीजिए हमारी गुजिया लगभग अच्छे से तरीके, तरीके से तैयार हो चुकी है। देखिए कितना अच्छा सुनहरा कलर आया है और बढ़िया से क्रिस्प हो चुके हैं, देख रहे हैं। देखिए बहुत ही मज़ेदार से हमारी गुजिया तैयार हो चुकी है। देखिए बहुत अच्छे तरीके से ठंडे भी हो चुके हैं। अब आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर करके पंद्रह से बीस दिनों तक आराम से चला सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। इसमें जो भी आपको चेंजेस करने हो आप कर सकते हैं। जैसे आपको सूजी नहीं डालना है तो आप सिर्फ मावे से भी बना सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स नहीं डालना है तो वो भी आप इसे स्किप कर सकते हैं। देखिए कितनी खस्ता बनी है और स्टफिंग भी काफ़ी सारे मात्रा में मैंने डाला था, बिल्कुल भी फटे नहीं है।
तो इन त्योहारों पर ये सूजी मावे वाली गुजिया ज़रूर बनाइए। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आपके लिए ये रेसिपी बहुत ही परफेक्ट है। जल्दी से बनाइए, अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब बनाएंगे हमारी दूसरी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यूज़फुल रेसिपी जो त्योहारों में चार चांद लगा देगी। इसके लिए मैंने यहाँ पर मैदे का ही इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ को बनाने के लिए। तो लगभग एक कप मैंने यहाँ पर मैदा डाला है। साथ ही डालेंगे इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर।
ये रेसिपी गेहूँ के आटे से भी बहुत अच्छी बनती है और मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है, खोए वाला टेस्ट टेक्सचर आता है। तो आप यहाँ पर मिल्क पाउडर के बजाय चाहें तो बारीक करके खोए को भी इस आटे में डाल सकते हैं। मैंने साथ ही मैदे के डाल दिया है ताकि अच्छे तरीके से छन जाए और आपस में घुल मिल जाए।
अब चलिए दोनों चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं तो मैंने यहाँ पर लिया है दूध। इस एक कप आटे को बनाने के लिए हमें डेढ़ कप के आसपास दूध लग जाएगा। तो चलिए इसको थोड़ा थोड़ा डालेंगे और अच्छे से मिलाएँगे। बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए और एकदम बढ़िया सा लम्प्स फ्री हमारा बैटर तैयार होना चाहिए। तो चलिए थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इसको हम बढ़िया से घोल लेंगे विस्कर की मदद से। की कंसिस्टेंसी एकदम इस तरीके से गाढ़ी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें, जलेबी से थोड़ा सा थिक रखना है हमें। देखिए एकदम बढ़िया सा टेक्सचर हमारा तैयार है, गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है।
तो हम बना रहे हैं रबड़ी वाले मालपुआ। इसके लिए रबड़ी बनाना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर दूध को बढ़िया से गाढ़ा कर लिया है, थोड़ा सा चीनी डाल करके। बस यही हमें करना है रबड़ी बनाने के लिए। आप मिल्क पाउडर से भी चाहे तो बना सकते हैं। मैंने कई सारी रेसिपीज़ दी है मिल्क पाउडर से बना करके। तो रबड़ी मेरी बिल्कुल तैयार है, इसको मैं अलग बर्तन में निकाल दूँगी। और अगर आप रबड़ी बनाने की रेसिपी देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। चलिए रबड़ी रेडी है। अब हमारा जो मालपुए का मिक्सचर है वो भी तैयार है फेंट करके। तेल को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म करेंगे। बहुत ज़्यादा हाई हीट पे गर्म नहीं करना है और थोड़ा सा बैटर डाल के देखिए। अगर ये कुछ इस तरीके से हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं, मतलब तेल एकदम परफेक्ट गर्म है और इस इतने ही गर्म तेल में हम छोटे छोटे मालपुए अपने बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर एक चौड़े बर्तन का यूज़ कीजिएगा ताकि जब हम बैटर डालें तो ये फ्लैट हो जाए, एकदम मतलब पूरी की तरह तैयार हो जाए। अगर आप गोल बर्तन का यूज़ करेंगे ना तो ये इस तरीके से चपटा नहीं होगा और आपकी मालपुए का शेप अच्छा नहीं बनेगा। तो देखिए मैंने इसको डाल दिया है। जैसे आप डालते हैं ना ये तेल में तैरने सा लगता है, मतलब आपका बैटर एकदम बढ़िया बना है, आपके मालपुए एकदम रुई की तरह नरम बनने वाले हैं। जैसे ये तेल में फ्लोट करने लगे तो आप इसको करछी की मदद से हल्के हाथों से दबाना है और फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ाना है ताकि ये अंदर से अच्छे से बलून की तरह फूल जाए, परफेक्ट जाली आ जाए और ये अच्छे तरीके से पक भी जाए। तो बस हल्के हाथों से दबाइएगा, आप देखेंगे धीरे धीरे ये सुनहरा होने लगेगा। तो दोनों साइड हमें सेम प्रोसेस करना है। और इन पूरियों को निकालने के बाद हमें डालना है गरम गरम चाशनी के अंदर। मैंने पतली सी चाशनी तैयार की है ताकि जो पूरियाँ हैं वो चाशनी में डुलकर एकदम सॉफ्ट हो जाएं, जूसी हो जाए। तो यहाँ पर इन पूरियों को बनाने में मैंने चीनी के पाउडर का यूज़ नहीं किया है। अगर आप चाशनी में डुबोना नहीं चाहते हैं तो बैटर में एक चम्मच चीनी डाल सकते हैं। मैंने इन चाशनी में लगभग एक मिनट के लिए इनको भिगोया है और जब तक ये एक मिनट में तैयार हो रहे हैं तब तक हम बाकी की सारी की सारे मालपुए इसी तेल में डाल करके अच्छे से गोल्डन होने तक सेक लेंगे। तो देखिए हमने सारे बढ़िया से गोल्डन होने तक सेक लिए हैं। थोड़े थोड़े करके हम सारे के सारे मालपुओं को चाशनी में डालेंगे, एक मिनट के लिए भीगने देंगे और उसके बाद हम इनको निकाल देंगे, क्योंकि ज़्यादा देर रखेंगे ना तो एकदम सॉफ्ट और मसी से हो जाएंगे। हमें सिर्फ एक मिनट के लिए रखा है ताकि बस रस को ही अब्जॉर्ब कर ले। एकदम गुलाब जामुन की तरह ये जूसी बनते हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और देखिए चाशनी में डूबने के बाद ये अभी से कितने शानदार लग रहे हैं। बढ़िया से ठंडी ठंडी इसके ऊपर रबड़ी डालें, मलाई डालें और शानदार सी आपकी रेसिपी किसी भी त्यौहार में चार चाँद लगाने के लिए तैयार है। आप इसको ज़रूर इन त्योहारों पर बना के देखिएगा, बच्चे बड़े सभी इसके फ़ैन हो जाएँगे। और रबड़ी मलाई पूरी को बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, कम समय में कम खर्चे में बनकर तैयार होती है और बहुत ही ज़्यादा शानदार। चलिए मैं आपको इन्हें तोड़कर दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। देखने में जितने एकदम मुंह में पानी ला देने वाला इसका लुक है ना, वैसा ही इसका टेक्सचर भी है, एकदम सॉफ्ट। ये देखिए, मामूली से चम्मच से आप जब इनको हल्का सा दबाएंगे तो ये कट जाएंगे और मुंह में जाते ही बस घुल जाएंगे। तो जल्दी से बनाइए, ये रेसिपी कैसी लगी लिख के बताइए। चलिए अब बनाएंगे त्योहारों में ज़रूर से बनाई जाने वाली निमकी, जो एकदम खस्ता और गेहूं के आटे से बनाई है मैंने, वो भी पुदीने के फ्लेवर में, जो आपने पहले कभी नहीं खाई होगी। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर गेहूँ के आटे का यूज़ किया है लगभग एक कप। आटे को अच्छे से छान लिया है, मोटे आटे का यूज़ नहीं करना है। तो आटा हमारा एकदम बारीक होगा तभी आपकी निमकी एकदम खस्ता करारी बनेगी। नमक डाल दिया मैंने स्वाद के हिसाब से, आधी छोटी चम्मच डाल देंगे इसमें ज़ीरा, आधी छोटी चम्मच अजवाइन और आधी छोटी चम्मच कलौंजी, ताकि बढ़िया लुक हो और टेस्ट भी इसका बढ़ जाता है अजवाइन और कलौंजी डालने से। सारी सूखी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए, अभी हम मोया नहीं डालेंगे, पहले सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को मिक्स करेंगे, फिर हम इसमें मोयन डालेंगे। और आप चाहें तो यहाँ पर इसको मैदे से बना सकते हैं, साथ ही बाजरे का आटा भी आप इसमें चाहें तो ऐड कर सकते हैं, आधा आधा कप, यानी आधा कप गेहूं का आटा और आधा कप बाजरे का आटा भी ले सकते हैं, ताकि आपकी रेसिपी एकदम हेल्दी हो। बढ़िया से सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब यहाँ पर तेल या फिर घी कुछ भी आप गर्म करके डालिए। तो मैंने घी को हल्का सा गर्म करके गुनगुना कर लिया है, मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे चम्मच से नाप करके। तो यहाँ पर मैंने चार बड़ा चम्मच ये देसी घी का इस्तेमाल किया है। आप रिफाइंड ऑयल ऑयल भी ले सकते हैं और डालडे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बस जो भी डालें एकदम मेल्टेड होना चाहिए, जमा हुआ नहीं होना चाहिए। बढ़िया से इनको मिला लीजिए और ये देखिए अच्छी तरीके से मोयन हमारा लग गया है। जब आप आटे को इस तरीके से बाइंड करेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया से ये बाइंड हो रहा है। ये देख रहे हैं, एकदम अगर गोल बॉल बनाए तो वो बॉल भी बन जाएगा। समझ जाइए कि आपका आटा बिल्कुल तैयार है निमकी बनाने के लिए, एकदम खस्ता। इससे आप कई तरह के नमकीन बनाकर तैयार कर सकते हैं, निमकी ही नहीं बहुत सारे तरीके के। तो चलिए मोयन लग गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एकदम सख्त आटा तैयार करेंगे। तो देखिए मैंने चौथाई कप पानी लिया है, बहुत ही थोड़े से पानी से हमें इसको बाइंड करना है, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा और आपकी रेसिपी खस्ता करारी नहीं बनेगी। तो बनाते तो सब कोई है, लेकिन एकदम हलवाई वाला टेक्सचर और एकदम परफेक्ट टेस्ट देने के लिए आप इन सारी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी सारी Recipes एकदम बढ़िया बनेगी, खाने में एकदम मज़ेदार बनेंगे और जब मेहमान इसे खाएंगे ना तो वाह वाह करते रह जाएंगे, मानेंगे ही नहीं कि आपने इसे घर में तैयार किया है। तो देखिए आटे को बहुत ज़्यादा गूंथने की ज़रूरत नहीं है, बस बढ़िया से इसको एक जगह इकट्ठा कर लीजिए और गीले कपड़े से ढककर हम इसको रेस्ट करने रख देंगे। तब तक चलिए बनाएंगे एक साटा, जो बनाएंगे पुदीने के टेस्ट में।
तो मैंने एक छोटी सी कटोरी में ले लिया है दो चम्मच गेहूँ का आटा, एक चम्मच देसी घी। तो घी यहाँ पर जैसे आपको अच्छा लगे, पिघला हुआ या फिर जमा हुआ, जैसे अच्छा लगे आप डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा जमा हुआ घी इसमें डाला है और अब इसमें टेस्ट देने के लिए डाल रही हूँ पुदीने का पाउडर। तो क्या किया है, सिंपली पुदीने के पत्तों को अच्छे से धो लिया है और तवे पर हल्का ही भून लिया है, यानी गीले पत्तों को तवे पर भून लीजिए और आप आसानी से उसको हाथों से क्रश करके या फिर मिक्सी में पीस कर पाउडर तैयार कर सकते हैं और इसका टेस्ट बहुत बढ़िया होता है। तो पुदीने के बजाय आप इसमें अपने हिसाब से कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, चाहे तो मैगी मसाला डाल सकते हैं, पाव भाजी मसाला डाल सकते हैं, गरम मसाला डाल सकते हैं और यहाँ तक कि आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं। लेकिन पुदीने के टेस्ट वाला ना बहुत बढ़िया लगता है। जब मैंने इसको Holi पे बनाया था ना तो मेरे मेहमानों ने बहुत तारीफ़ की थी, क्योंकि ये पुदीने का टेस्ट हर जगह मिलता नहीं है। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला लिया है। देखिए साटा हमारा बहुत ही खुशबूदार सा तैयार हुआ है और पुदीने का पाउडर कैसे बनाना है इसकी रेसिपी के लिंक भी आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। साटे को रखे हुए साइड में और अब हमने जो आटा तैयार किया था ना, ये देखें हल्का सा ये गीला हो गया क्योंकि हमने इसको रेस्ट करने रखा था और एकदम इसका टेक्सचर बिल्कुल परफेक्ट हो गया है जैसा हमें निमकी के लिए चाहिए। तो बस इसको हल्का सा गूँथ कर थोड़ा सा चिकना कर लीजिए और बस डो हमारा बिल्कुल तैयार है। इसको हम बनाएंगे निमकी के शेप में। तो मैंने पूरा का पूरा डो यहाँ पर ले लिया है और इसको हम अच्छी तरीके से बेलेंगे। थोड़ा सा मोटा ही बेलना है और किसी भी बड़े बोर्ड के ऊपर आप इसको बेल सकते हैं। तो देखिए मैंने एक बहुत ही बड़ी सी रोटी तैयार की है और थोड़ी सी ना मोटी रखी है रोटी से। अब तैयार किए हुए साटे को हम इसमें डालेंगे जो पुदीने के फ्लेवर में बनाया है और इसको हम हाथों से एकदम पतली सी लेयर हम इस पूरी रोटी के ऊपर लगा लेंगे। ये देखिए, तो हाथों से लगाइएगा ताकि कहीं कम ज़्यादा ना हो। बस एक बार पूरी तरीके से लग गया तब हम क्या करेंगे, इनको फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर इनको रोल करना है, तो मैं थोड़े-थोड़े करके इस तरीके से टाइटली रोल करूँगी ताकि जो साटा हमने लगाया है ना वो इसमें अच्छी तरीके से लग जाए और बढ़िया से इसमें लेयर्स दे दे। तो इस तरीके से रोल करने से बहुत सारी आपको परतें इसमें मिल जाएंगी। तो चलिए अब हमने इसको रोल कर लिया है। चाकू की मदद से छोटे-छोटे एक-एक इंच जितने टुकड़े हम इसके काट लेंगे। ये देखिए, और आप देखिए इसमें कितनी सारी अनगिनत परतें आ गई हैं, जिससे आपकी जो खस्ता निमकी बनेगी ना बहुत ही बढ़िया एकदम फ्लेकी होगी और आसानी से मुंह में जाती बस घुल जाएगी। तो चलिए अब हमने सारे के सारे इस तरीके से काट कर रेडी किए हैं। अब हमें इनको बेलना है, तो बेलने से पहले हाथों से एक बार इस तरीके से चपटा ज़रूर कर लीजिए ताकि जो लेयर्स है ना वो ख़राब ना हो। तो सारे मैं इस तरीके से पहले बना के तैयार करूँगी, बाद में इनको हम बेलेंगे। और ये देखिए आप इतने सारे रेडी कर लेंगे कुछ ही मिनटों में। चलिए अब हम इसको बेलेंगे। तो बिल्कुल हल्के हाथों से बेलन को चलाना है और एक गोल रोटी इस तरीके से तैयार करना है। देखिए थोड़ी सी पतली ही रखी है मैंने, जितनी पतली रहेगी उतनी ही खस्ता बनेगी। और बस इनको फोल्ड करने से पहले वापस हम थोड़ा सा साटा लगाएंगे, यानी जो आटे का साटा था ना पुदीने वाला वो लगाएंगे बिल्कुल बीच में। अच्छे से इनको फोल्ड कीजिए और दूसरी साइड भी थोड़ा सा साटा लगा के हम इसको फोल्ड करेंगे, लेकिन बिल्कुल बीच में लगाना है, किनारों पे नहीं लगाना, नहीं तो सारे के सारे लेयर्स चिपक जाएंगी आपस में और ये जो निमकी है ना वो देखने में अच्छी नहीं बनेगी। चिपकाने में सिर्फ मैंने ऊपर के हिस्से को ही दबाया है हल्का सा और नीचे के हिस्से को ऐसे ही छोड़ देना है। चलिए सारे ऐसे ही बना के हम तैयार कर लेंगे। बस इनको चिपकाते समय ध्यान रखिएगा कि सेंटर में ही आपको दबाना है, किनारों पे नहीं दबाना है। सारे निमकी मैंने शेप दे दिए हैं और अब इनको हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से गर्म तेल में डालेंगे और बढ़िया से गोल्डन और कुरकुरा होने तक सेकना है। पहले एकदम हाई हीट पे तेल गर्म ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखें, क्योंकि ये आटे से बना है तो इसको पकाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए हमें इसको मीडियम हीट पे पहले गर्म करना है। जब अच्छे से सिक जाएंगे तब हम फ्लेम को हाई करके इनको अच्छे से गोल्डन और क्रिस्प कर लेंगे। तो देखिए हमारी सारी की सारी निमकी अच्छी तरीके से गोल्डन हो गई है। इनको हम निकालेंगे और आप देख सकते हैं कितने खस्ता दिख रहे हैं, एकदम करारे। और मैं आपको इन्हें पास से दिखाती हूँ कि कितने सारे इसमें लेयर्स आए हैं। ये देखें, जब मैं इनको तोड़ के दिखाऊंगी तो आप देखेंगे कि इतने ज़्यादा फ्लेकी बने हैं कि बस मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। इतनी स्वादिष्ट और इतनी नए तरीके की निमकी आपको मार्केट में कहीं नहीं मिलेंगी, वो भी पुदीने के फ्लेवर में। तो जल्दी से आप इन त्योहारों पर इस रेसिपी को बनाइए और मेहमानों को चौंका दीजिए। तो देखिए मैंने इतने सारे इसमें लेयर्स निकाल रही हूँ, देखिए एकदम अनगिनत लेयर्स हैं और इतनी ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। ये देखें एकदम कुरकुरा। तो रेसिपी कैसी लगी लिख के बताइए। चलिए बनाएंगे एकदम इंस्टेंट 10 मिनट में बनने वाली बहुत ही मज़ेदार हलवाई जैसी जलेबी। इसको आप तुरंत बना के तैयार कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए मैं सबसे पहले चाशनी तैयार करूंगी। तो लगभग एक से डेढ़ कप जितना चीनी डाला है और अब इसमें डाल देंगे आधा कप के आसपास पानी, क्योंकि हमें यहाँ पर एकदम चिपचिपी सी चाशनी तैयार करनी है जलेबी के लिए। और अभी मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी इलायची के दाने, हल्का सा कूट करके। और अब इसमें कुछ बूंदे हम डाल देंगे फूड कलर। मैं यहाँ पर केसरिया कलर डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से चाहें तो येलो कलर भी ले सकते हैं। कुछ भी नहीं है ना तो थोड़ा सा हल्दी भी डाल सकते हैं। बढ़िया से इन सारी चीज़ों को अच्छे से पिघलाइए जब तक कि चीनी पिघल कर एकदम हमारी चिपचिपी सी चाशनी एकदम शहद की तरह तैयार ना हो जाए। तो लगभग पाँच छः मिनट अच्छे से उबालने के बाद बाद आप देख सकते हैं चाशनी एकदम चिपचिपी सी हो गई है। अगर बहुत गाढ़ी रहेगी ना तो जलेबी रस को अब्जॉर्ब नहीं करेगी, इसलिए एकदम पतली और चिपचिपी सी चाशनी हमें तैयार करनी है। देखिए चाशनी में तार नहीं बन रहा है, जो तार बन रहा है वो टूट रहा है, मतलब हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार है। इसको हम रख लेते हैं साइड में और अब जलेबी के लिए बैटर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा बोल ले लिया है और इसमें डाल देंगे एक कप मैदा। आप यहाँ पर चाहें तो आटे का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आटा जब भी डालें एकदम बारीक करके छान करके डालिएगा। महीन आटे से ही जलेबी बहुत अच्छी बनती है। दो चम्मच इसमें दही डालेंगे। यहाँ पर दही थोड़ी खट्टी होगी तो भी चलेगा, जलेबी बहुत अच्छी बनेगी। और अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा चावल का आटा, जिससे कि जलेबियाँ एकदम कुरकुरी करारी सी बनेंगी और जल्दी से नरम नहीं पड़ेंगी। तो लगभग डेढ़ चम्मच मैंने चावल का आटा लिया है और अब डालेंगे इसमें बेकिंग पाउडर। ये बेकिंग सोडा नहीं, बेकिंग पाउडर है। तो चम्मच से नाप कर एक छोटी चम्मच डाला है मैंने। आप यहाँ पर इनो का यूज़ भी कर सकते हैं।
अब इन सारी सूखी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे दही के साथ में और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी। ये देखिए, तो मैं यहाँ पर लगभग आधे कप से दो तीन चम्मच और ज़्यादा पानी ऐड करूँगी ताकि हमारा बैटर एकदम बढ़िया सा तैयार हो जाए। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा थोड़ा करके बैटर डाला है। पहले थोड़ा ही डालेंगे ताकि गुठलियाँ ना पड़े, इसमें लम्स ना पड़े और एकदम स्मूथ हो जाए। तब हम इसमें थोड़ा और पानी डालेंगे और बैटर को एकदम सही करेंगे, जैसे जलेबी के लिए होता है ना, बिल्कुल फ्लोइंग सा। ये देखिए, आप इसको डोसे जैसा बैटर भी कह सकते हैं। तो देखिए हमारा बैटर तैयार है। बढ़िया सा कलर देने के लिए मैं इसमें भी लगभग आधी छोटी चम्मच जितना फूड कलर ऐड कर रही हूँ ताकि जलेबी अंदर से भी अच्छी सी लुक में आ जाए। बढ़िया से फेंट लीजिए केसरिया फूड कलर डालने के बाद और आप देख सकते हैं बैटर बहुत ही बढ़िया हो गया है। चाहे तो आप इसको छः सात घंटे रख के फर्मेंट भी कर सकते हैं, लेकिन बेकिंग पाउडर डाला है तो आपको फर्मेंट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फर्मेंट करके बनाना चाहते हैं तो बेकिंग पाउडर को स्किप कर दीजिए। बैटर को डालें इस तरीके के पाउच में या फिर दूध की थैली में और बस इसको सील कर लीजिए। आप यहाँ पर चाहें तो जो सॉस वाली बॉटल आती है ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस मैंने इस तरीके का कोन का यूज़ किया जो बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएंगे। चलिए अब तेल को मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लिया है, बहुत हाई हीट पे गर्म नहीं किया है। और बस पतली पतली सी जलेबियाँ हम इसकी तैयार करेंगे, बहुत मोटी मोटी नहीं बनानी है। तो आपको जैसी पसंद आए आप इनको गोल गोल इस तरीके से डालते जाइए और बढ़िया से इनको सेक लीजिए। ये देखिए जलेबी जब क्रिस्प हो जाती है ना, तैरने लगती है कुछ इस तरीके से, तो बस इनको निकाल दीजिए। और ये जलेबी बहुत ही जल्दी बन जाती है, इंस्टेंट है एकदम 10 मिनट में। और स्वाद इसका बिल्कुल हलवाइयों वाली जलेबी की तरह ही होता है। मैंने थोड़ा पतला बनाया है, आपको अगर मोटा मोटा जलेबी पसंद है तो आप मोटी भी बना सकते हैं। चलिए अब इस तैयार की हुई क्रिस्प जलेबी को हम डालेंगे चाशनी के अंदर और कुछ सेकंड्स के लिए हम इनको भीगने देंगे ताकि रस को ये फटाफट अब्जॉर्ब कर ले और बस तुरंत ही हम इनको निकाल देंगे। ज़्यादा देर नहीं रखना है, नहीं तो जलेबियाँ सॉफ्ट हो सकती हैं। और रस को हम निकाल के एकदम छन्नी पे रखेंगे ताकि जो रस टपक रहा है ना वो निकल जाए। और ये लीजिए एकदम क्रिस्पी करारी और बहुत ही शानदार सी जलेबियाँ हमारी सारी की सारी तैयार हो गई हैं। रस में इसको ज़्यादा देर नहीं डुबोना है और ध्यान रहे बहुत ज़्यादा गर्म तेल में जलेबियों को नहीं डालना, नहीं तो ये डालते ही फट जाएंगी, फैल जाएंगी और तैरेंगी भी नहीं। तो ये लीजिए हमारी एकदम बहुत ही शानदार एकदम क्रिस्पी जलेबी तैयार है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए इन त्योहारों में और आपको इन चारों में से कौन सी रेसिपी सबसे बेस्ट लगी हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए। देखिए जलेबियाँ अंदर से सारे रस को अब्जॉर्ब करके एकदम जूसी बन गई हैं। तो आप इसको चाहें तो रबड़ी के साथ खाएं, दही के साथ खाएं या गर्मा गर्म दूध के साथ खाएं। रेसिपी को ज़रूर से अपने ढेर सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली को शेयर कीजिए इन त्योहारों में और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको हर दिन नई नई वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। तो बस जल्दी से बनाइए, सबको खिलाइए और सबके साथ शेयर कीजिए। कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.